हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईआरएफसी और आरबीएनएल के बारे में। जो मैंने आज के दिन वीडियो डाली थी उसमें थोड़ा सा साउंड इशू भी था और प्लस अगर आप देखोगे तो जो मैं आपके सामने एक इशू बता रहा था यूट्यूब की तरफ से, वो ये है कि जैसे ही वीडियो आप अपलोड करते हो तो उसके पाँच से सात मिनट तक वीडियो प्ले ही नहीं होती है और उसकी वजह से जो वीडियो के रीच है वो बिल्कुल ही ख़राब हो जाती है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से मैं आपसे बस एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करिएगा, सो that ये वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। और इस वीडियो में मैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूँ, सो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो एक्चुअल चीज़ें हैं वो पता लग पाए। तो यहाँ पे चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं आईआरएफसी के बारे में। अब आईआरएफसी में अगर आप देखो, जैसे कि मैं प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि मोमेंटम कैसा रहा था, 76.55 पे क्लोजिंग हुई थी, लगभग ढाई परसेंट के आसपास का जो ओवरऑल क्लोजिंग है अपसाइड में वो देखने को मिली थी। लेकिन एक चीज़ अगर आप देखो तो यहाँ पे दो बज के तैंतालीस मिनट से लेकर तीन बज के छब्बीस मिनट तक लगभग एक परसेंट की गिरावट भी हो गई। यानी कि अगर आप देखोगे तो जहां क्लोजिंग लगभग 2.27% पे हुई, वहीं अगर आप देखोगे तो उसमें ऑलरेडी 1.16 की गिरावट भी इंक्लूडेड थी। अगर ये नहीं होता तो शेयर की जो क्लोजिंग होती वो लगभग साढ़े तीन परसेंट के अपसाइड पर होती। ठीक है, तो ये लास्ट में अगर आप देखोगे तो मार्केट के एंड में आपको देखने को मिला था। और सेम सिनेरियो हुआ आरबीएनएल के साथ भी, यानी कि लगभग दो परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ क्लोजिंग तो ज़रूर हुई, लेकिन दो बज के तैंतालीस मिनट से लेकर तीन बज के छब्बीस मिनट तक अगर हम सिनेरियो देखते हैं तो लगभग one point six three percent की गिरावट हो गई। इसमें अगर आप यहाँ पर देखते हो तो यहाँ भी अगर, अगर ये गिरावट नहीं होती तो लगभग साढ़े तीन परसेंट के आसपास की क्लोजिंग यहाँ भी आपको देखने को मिलती। लेकिन इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक चीज़ और है जो कि हाईलाइट करना चाहता हूँ, वो ये है कि 11 सितंबर से लेके 29 सितंबर यानी कि आधे महीने में शेयर में गिरावट हुई है। यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको लगभग साढ़े दस परसेंट का करेक्शन देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि जो भी लोग इसमें जो बाइंग पोजीशन बनाना चाह रहे थे लॉन्ग टर्म के हिसाब से, शॉर्ट टर्म में नहीं, शॉर्ट टर्म में तो आपको और करेक्शन यहाँ पे देखना पड़ेगा, तो उनके लिए ये एक ठीक ठाक से लेवल्स अभी नज़र आ रहे हैं। अदरवाइज शॉर्ट टर्म में अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हो तो मेरे ख्याल से और ज़्यादा करेक्शन का वेट आपको करना चाहिए।
अब सबसे पहले बात करेंगे वंदे भारत ट्रेन से रिलेटेड जो अपडेट निकल के आई है वो क्या है। तो Vande Bharat sleeper train project जो है वो आपको बिल्कुल ट्रैक पर देखने को मिल रहा है, यानी कि जैसा सोचा था अभी तक वैसे ही चलते हुए नजर आ रहा है। Indian Railways inks pact with Indo Russian joint venture, यानी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पता ही है कि इंडियन रेलवेज़ ने ऑलरेडी जॉइंट वेंचर बनाया हुआ है और यहाँ से अगर आप देखोगे तो ओवरऑल चीज़ें जो है वो अभी ट्रैक पर चलते हुए नज़र आ रही है। इन्होंने बोला है कि ये एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है जिसमें इंडियन रेलवेज़ ने किनेट रेलवे सॉल्यूशन के साथ, जो कि एक जॉइंट वेंचर है एम डब्ल्यू एम और एल ई एस जो कि रशियन कंपनी है, तो इनके साथ ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है। और इसमें जो मेन हमारी इंडियन कंपनी रहने वाली है वो है आर बी एन एल। अब आर बी एन एल यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मेन जो हमारा फोकस है वो वंदे भारत स्लीपर कोचेस पर है, क्योंकि अभी तक जितनी भी वंदे भारत हैं वो आपको देखने को मिल रही हैं जो आपका चेयर कार होती हैं वो, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ें मानी जा रही है। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो चीज़ें हुई हैं तो उसके अकॉर्डिंग ब्रोकरेज हाउसेस क्या कह रहे हैं, तो यहाँ पे आप देखो कि एस बी आई सिक्योरिटीज़ ने इस स्तर पर शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी की सलाह दी है। अगले तीन महीने में अगर आप देख सकते हो तो खरीदारी कर सकते हो। वन एटी एट रुपीज़ का टारगेट जो है वो आपको देखने को मिल रहा है। टारगेट प्राइस बारह प्रतिशत से ज़्यादा है। अब जैसे मैंने आपको लॉन्ग टर्म के लिए तो बता ही दिया था कि पोजीशन बिल्कुल सही है, लॉन्ग टर्म में आप बन-, बना सकते हो पोजीशन यहाँ से, लेकिन शॉर्ट टर्म में अगर आपको बनानी है पोजीशन तो फिर आपको यहाँ से दस से बारह परसेंट अगर आप एक्सपेक्ट करके चल रहे हो तो एस बी आई सिक्योरिटीज़ के अकॉर्डिंग ये एक सही, अ, टाइम है एंट्री का, जिसमें अगर आप देखो तो आने वाले तीन महीने के अंदर शेयर जो है वो एक सौ अट्ठासी रुपये तक जा सकता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मैंने, अ, प्रीवियस वीडियो में बताया था, लेकिन साउंड इश्यू की वजह से बहुत सारे लोगों का कमेंट भी आया था कि अच्छे से समझ नहीं आया, तो एक बारी मैं बता देता हूँ दोबारा कि जो आर बी एन एल है उसको मार्केट क्लोजिंग के बाद एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है और ये जो ऑर्डर है वो लगभग ग्यारह सौ करोड़ है, यानी कि वन ज़ीरो नाइन एट करोड़ का प्रोजेक्ट है और मार्केट क्लोजिंग के बाद आपको ये देखने को मिला। आ, इसमें अगर आप देखोगे तो जो ओवरऑल माहौल पॉजिटिव बनना था वो उस टाइम पे नहीं बन पाया। तो मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तो इस न्यूज़ का इम्पैक्ट जो है पॉजिटिव मैनर में पड़ते हुए नज़र आने वाला है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इस कंपनी को यानी कि आर बी एन एल को कॉन्टीन्यूसली ऑर्डर्स मिल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये पहला ऑर्डर है, आपको पता ही होगा, आप अगर मेरा चैनल फॉलो कर रहे हो तो आपको पता ही होगा कि कैसे हर महीने में इनको एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिलता है और कैसे यहाँ से कंपनी का शेयर है वो डेढ़ सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स दे चुके हैं।
यानी कि अगर आप देखोगे तो जून 2023 में भी करीबन इनको पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए का जो फाइनेंशियल कंसोलिडेटेड सेल्स था वो 3.3 गुना हो चुका है। और अगर आप देखो तो यहाँ से जो आरबीएनएल है वो एक बड़े कीर्तिमान बनाने की तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रही है। इसमें जैसे 1098 करोड़ का जो ऑर्डर इनको मिला है, तो इनमें अगर आप देखोगे तो कंपनी को साउथ जोन से डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम करना है। तो बेसिकली इस प्रोजेक्ट में जो काम है वो यही है और इस काम को अगले 24 महीने के अंदर यानी कि 2 साल के अंदर अंदर पूरा भी करना है। यह पीएसयू स्टॉक दो फीसदी की तेज़ी के साथ यहाँ पे वो बताया गया है कि कैसे क्या कुछ क्लोजिंग हुई है। लेकिन जो मेन अभी इस पर्टिकुलर न्यूज़ के इम्पैक्ट के बाद शेयर में तेज़ी आनी थी वो अभी बाकी है, तो वो हो सकता है आपको मंडे को देखने को मिल जाए। अब जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे एक तो ये वाला बता दिया, फिर मैंने आपको वंदे भारत वाला सिनेरियो बताया, फिर अगर हम यहाँ पे IRFC का आउट परफॉर्मेंस देखें वो आप देख ही पा रहे हो क्योंकि कंपैरिजन को कोई मतलब बन ही नहीं रहा है, चाहे आप इसको सेंसेक्स से कंपेयर कर लो या फिर आप इसके फाइनेंस जो है इसका जो ओवरऑल बेंचमार्क है उससे कंपेयर करोगे तो कोई कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि इन पर्टिकुलर स्टॉक्स ने काफ़ी हायर परसेंटेज से आउट परफॉर्म किया है। तो यहाँ से अगर आप देखो तो लॉन्ग टर्म में मेरे ख्याल से शेयर दुगने, तीन गुने, चार गुने तो ईजिली हो ही जाएंगे। शॉर्ट टर्म के लिए मैंने आपको एस बी आई सिक्योरिटीज़ की तरफ से जो रिकमेंडेशन थी आर बी एन एल में वो बता दी है। बाकी आप मुझे कमेंट में बताइए आपके ओपिनियन क्या है। कमेंट में आप अपने जो भी डाउट भी है वो भी मेंशन कर सकते हैं, सो that मैं ट्राई करूँगा उनको जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करने का।